हेलो साथियों, मैं JUGAL ARYA आप सभी का फ्यूचर विजन कोचिंग क्लासेस में हार्दिक स्वागत करता हूं। ये हमारे वीडियो चल रहे हैं कक्षा बारहवीं के फिजिक्स के। हमारा अध्याय इसमें चल रहा है अध्याय छः इकाई चार विद्युत चुंबकीय प्रेरण संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वीडियो। हमने पुराने प्रश्न पुराने वीडियो में कवर कर लिए हैं। यदि वो प्रश्न या वो वीडियो या यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वो प्रश्न जो हमने कवर किए हैं वो यूट्यूब पर जाकर JUGAL ARYA सर्च करें और प्लेलिस्ट में जाएं और देख सकते हैं, या फिर इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा तो उसमें से भी आप देख सकते हैं। इस वीडियो की कड़ी को मैं आगे बढ़ाते हुए आज हम प्रश्न क्रमांक बारहवें का एक महत्वपूर्ण प्रश्न, प्रश्न क्रमांक हम पांचवा कवर करने वाले हैं, जो कि आज का एक महत्वपूर्ण टॉपिक है भंवर धारा से संबंधित। यदि वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। बेल आइकन को दबाएं ताकि नई अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो को शेयर अवश्य कर दें ताकि ज़रूरतमंदों के पास ये वीडियो मिल सके। आप सभी को ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं इस प्रश्न को आगे बढ़ाता हूँ और आप सभी के सम्मुख पांचवा प्रश्न इस अध्याय का कवर करता हूँ। तो पांचवा वाला प्रश्न है हमारा भंवर धारा या फोको धारा। फोको धारा इसे वैज्ञानिक के नाम पर कहा गया है। इस वैज्ञा-, इस फोको धारा के खोजकर्ता के वैज्ञानिक फोको नामक वैज्ञानिक थे, जिनके और इनके उपयोग भी आपको बताना है। तो मैं आपको इसके परिभाषा रख देता हूँ कि भंवर धारा, भंवर धारा जब कभी किसी चालक में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, तो चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा हमने पुराने वीडियो में कवर कर ली है, जो कि आप देख सकते हैं। तो उस चालक में जल में उत्पन्न भंवरों के समान चक्करदार धारा प्रेरित होती है, उसे भंवर धारा कहते हैं। इन भंवर धारा कहलाती है। इसके आविष्कार के नाम पर इन्हें फोको धारा भी नाम दिया गया। अब आपके सामने ये भंवर धारा हमने पढ़ दी है, इसको हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बताते हैं। जैसे हमने कभी भी नदी है या छोटे से पानी का बहाव होता है जहाँ से पानी गिरता है और पानी में गिरने के बाद एक गोल गोल आकृति बनती है, भंवरा के समान जो आकृति बनती है, उस प्रकार के चक्करदार धाराएं इन चुंबकीय प्रेरण संबंधित में, जैसे कि जब कभी किसी चालक में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन, चुंबकीय फ्लक्स को हम फाई से दर्शाते हैं, उसको फाई भी लिख देते हैं। तो उस चालक में जल में उत्पन्न जल, पानी जो हमने बोला कि नदी में से गुजरता है, भंवरों के समान चक्करदार धाराएं प्रेरित होती है, उत्पन्न होती है, उसे भंवर धारा कहते हैं, या इसके आविष्कारक के नाम पर इसे फोको धारा नाम भी दिया गया है। अब इसके हम उपयोग या अनुप्रयोग पढ़ते हैं। तो पहला वाला अनुप्रयोग पढ़ते हैं इसका और समझते हैं उसको। भंवर धाराओं के उपयोग, तो पहला वाला उपयोग है उसका प्रेरण मोटर। प्रेरण मोटर यानी कि जो पानी, पानी जो खींचने वाली मोटर होती है वही मोटर है ये। इसमें धातु का एक बेलन होता है, मोटर के अंदर एक बेलन लगा हुआ होता है इस प्रकार से, जो कि वो ऐसे धारा उत्पन्न होने पर घूमता रहता है। जो घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र में रखा होता है, धातु के बेलन में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने के कारण जब भी कभी धातु के बेलन, धातु के बेलन में बंद चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, इसमें भंवर धाराएं उत्पन्न हो जाती है, जो बेलन तथा घूमने वाले घूमने वाले बेलन में घूमने वाले चुंबकीय फ्लक्स की आपेक्षिक गति का विरोध करता है और आपेक्षिक गति का विरोध करता है, जिससे उसमें धाराएँ उत्पन्न होती है और इस सिद्धांत के अनुसार ही प्रेरण मोटर बनाई जाती है। तो इस प्रकार से हमने प्रेरण मोटर के बारे में समझा। इसको थोड़ा सा और मैं एक बार और रिपीट कर देता हूँ, एक्सप्लेन कर देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा अच्छे से समझ में आए। इसमें धातु का एक बेलन होता है, जिसे इसका एक आकार बना होता है, उसके बीचों बीच में एक बेलन लगा हुआ होता है जो घूमने वाले एक चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न किया जाता है, जिससे चुंबकीय क्षेत्र में वो घूमता रहता है। धातु के बेलन में बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। जब बद्ध चुंबकीय फ्लक्स यानी फाई में जब परिवर्तन होता है तो उसमें धारा क्या हो जाती है, उत्पन्न हो जाती है, जो बेलन के घूमने, बेलन के घूमने वाले चुंबकीय क्षेत्र की आपेक्षिक गति का विरोध करता है, विरोध करता है और फलस्वरूप बेलन भी घूमने लगता है, जिससे दोनों आपस में एक दूसरे के विपरीत होते हैं और उनकी गति का विरोध करते हैं, जिससे कि बेलन घूमने लगता है। इस सिद्धांत का उपयोग करके प्रेरण मोटर बनाए जाते हैं। तो ये हमारा पहला वाला हमने इसका उपयोग पढ़ लिया है। अब दूसरा वाला हम इसका उपयोग पढ़ते हैं। दूसरा वाला अनुप्रयोग है इसका या उपयोग है रेलगाड़ियों में चुंबकीय ब्रेक में, यानी कि जब रेलगाड़ी चलती है तो उसे किस प्रकार रोका जाता है, तो हम कह सकते हैं कि उसको भंवर धाराएँ उत्पन्न करके रोका जा सकता है। तो इसको हम पढ़ते हैं और फिर एक्सप्लेन करते हैं, समझाते हैं उसको। विद्युत शक्ति से चलने वाली रेलगाड़ी दो पटरियों के ऊपर शक्तिशाली विद्युत चुंबक होता है। जैसे मान लो दो रेलगाड़ी की पटरी होती है, इस प्रकार के क्रम में होती है वो, जैसे ये, ये दो समांतर क्रम में, इन पटरियों के ऊपर एक प्रबल चुंबक, शक्तिशाली चुंबक होते हैं, चुंबक होते हैं। जब रेलगाड़ी को रोकना होता है, जैसे स्पीड में रेलगाड़ी चलती है या रफ्तार से चलती है तो रोकना होता है तो विद्युत चुंबक को सक्रिय करते हैं, उसके अंदर विद्युत चुंबक उत्पन्न करते हैं अधिक मात्रा में, इसको चलायमान करते हैं या स्टार्ट करते हैं, जिससे पटरियों में जैसे हम चुंबक को सक्रिय करते हैं तो पटरी में भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती है और उस पर चलने, चलने वाले पहिए में भंवर धाराएँ जाने के बाद उसकी गति का क्या कर देती है, वो विरोध कर देती है, जिससे रेलगाड़ी शीघ्र ही रुक जाती है। तो जैसे हमने बताया कि पटरी में प्रबल चुंबक होता है, जिसमें चुंबकत्व को जब सक्रिय करते हैं तो उसमें धारा उत्पन्न होती है और धारा उत्पन्न होने के कारण वो गति का विरोध करती है, जिससे रेलगाड़ी शीघ्रता से रुक जाती है। अब हम प्रश्न क्रमांक हमने पांचवा कवर किया, प्रश्न क्रमांक हम छठा कवर करने वाले हैं। एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी बहुत आईएमपी है। अब हम प्रश्न क्रमांक छठा पढ़ते हैं, स्वप्रेरण और अन्योन प्रेरण, यानी कि स्वप्रेरकत्व या अन्योन प्रेरक या स्वप्रेरण गुणांक या स्वप्रेरकत्व गुणांक। तो एक तरफ हमने स्वप्रेरण लिख लिया और एक तरफ अन्योन प्रेरण। महत्वपूर्ण प्रश्न है जो कि कहीं पिछले सन में आया हुआ है। अब इसमें हम पढ़ते हैं स्वप्रेरण। तो स्वप्रेरण को हम जब दर्शाते हैं तो कैपिटल एल से दर्शाते हैं और अन्योन प्रेरण को दर्शाते हैं तो हम कैपिटल एम से दर्शाते हैं। तो इसमें कहा गया है कि किसी कुंडली में बहने वाली धारा, एक कुंडली ले ली और उसमें जब धारा आई प्रवाहित करी, बहने वाली धारा के मान में परिवर्तन करने पर उसी कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होने की घटना स्वप्रेरण कहलाती है। एक ही कुंडली होती है इसमें और उसी कुंडली में धारा जब उत्पन्न करते हैं तो परिवर्तन करने पर उसी कुंडली में मुख्य धारा से प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। इसी घटना को हम स्वप्रेरण कहते हैं। अन्योन प्रेरण जिसे हम एम से दर्शाते हैं, किसी कुंडली में बहने वाली धारा के मान में जब परिवर्तन किया जाता है तो उसके नजदीक में एक और कुंडली उपस्थित होती है, यानी कि पास स्थित दूसरी कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, इसे अन्योन प्रेरण कहते हैं। यानी कि इसमें केवल उसी धारा में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, इसमें दूसरी वाली कुंडली जो उसके पास होती है उसमें प्रेरित धारा उत्पन्न होती है। अगला वाला पॉइंट देखते हैं हम इसका इसका सेकंड पॉइंट। इसमें केवल एक ही कुंडली, जैसे फर्स्ट पॉइंट में हमने क्लियर किया था कि केवल उसी कुंडली में प्रेरित धारा उत्पन्न होती है, तो इसमें किसमें स्वप्रेरण गुणांक में केवल एक ही कुंडली होती है और इनमें दो कुंडलियां होती है। अगला वाला पॉइंट कवर करते हैं इसका। इसमें प्रेरित धारा मुख्य धारा के मान को सीधे प्रभावित करती है, क्योंकि इसमें एक कुंडली होती है तो उसी के मान को ये प्रभावित करती है। और इसमें प्रेरित धारा दूसरी कुंडली, जैसे इसमें दो कुंडलियां होती हैं तो पहली कुंडली से धारा उत्पन्न होकर दूसरी कुंडली दूसरी कुंडली में प्रवाहित धारा होती है, अतः मुख्य मान को सीधे प्रभावित नहीं करती है और ये पहले वाले में प्रभावित करती है। चौथा वाला पॉइंट इसका कवर करते हैं। स्वप्रेरण से संबंधित गुणांक को स्वप्रेरकत्व गुणांक कहते हैं और अन्योन प्रेरण से संबंधित गुणांक को अन्योन प्रेरण गुणांक कहते हैं। इसका एसआई मात्रक यानी कि दोनों का एसआई मात्रक सेम है और दोनों का ही विमी सूत्र भी समान है। तो इसका एसआई मात्रक है हेनरी और इसका एसआई मात्रक है हेनरी, इसको एच से दर्शाया जाता है। और विमी सूत्र इसका है M L T M L का स्क्वायर टी माइनस टू और ए माइनस टू। जैसे मान लो ये स्वप्रेरण और अन्योन प्रेरण, जब इसके फॉर्मूले की बात आती है तो स्वप्रेरण गुणांक का फॉर्मूला है हमारे पास एल बराबर, दोनों का फॉर्मूला एक जैसा होता है, लेकिन जब अलग अलग कुंडलियां ली जाती है तो एन वन एन टू ले लिया जाता है इसका। तो स्वप्रेरण गुणांक का फॉर्मूला हमारे पास एल बराबर एन, ये चुंबकीय फ्लक्स हो जाएगा और इसके बटे में हम लिख देते हैं आई, क्योंकि किसी कुंडली में प्रभावित होने वाली प्रवाहित होने वाली धारा आई होती है, उसमें बद्ध चुंबकीय फ्लक्स। तो इसका प्रयोग हम अगले वाले प्रश्न में इस फॉर्मूले का प्रयोग करेंगे। जैसे हम बोल देंगे स्वप्रेरण गुणांक की परिभाषा, तो एल बराबर एन फाइव बी आई. अब हम प्रश्न क्रमांक सातवां कवर करने वाले हैं। हमारा प्रश्न क्रमांक सातवां है, समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व यानी कि एल गुणांक के लिए व्यंजक की स्थापना कीजिए या सूत्र की गणना कीजिए, अथवा हमें लाना है ये सिद्ध कीजिए कि एल बराबर mu zero mu R pi N का वर्ग आर अपॉन टू. ये हमें अन्योन स्वप्रेरकत्व गुणांक के लिए व्यंजक की स्थापना करनी है। यदि हम इसमें समतल वृत्ताकार यानी वृत्त से संबंधित कुंडली है तो इसमें त्रिज्या आर भी रहेगी। तो हम जब इसको मानते हैं कि माना एक।
माना आर त्रिज्या वाली एक कुंडली लेते हैं जिसमें फेरों की संख्या हम एन ले लेते हैं और उसमें प्रवाहित होने वाली धारा आई। तब हम चुंबकीय क्षेत्र, जो हमने एक व्यंजक ज्ञात करा था, एक सूत्र ज्ञात करा था चुंबकीय क्षेत्र, उससे हम सिद्ध करेंगे। तो पहले इसको भाषाई रूप दे देते हैं, तो हम लिखते हैं इसको प्रूव करने के लिए, माना आर त्रिज्या वाली एक कुंडली, तो इसको हम भाषाई रूप दे दिया, माना त्रिज्या आर की कुंडली है जिसमें फेरों की संख्या एन है, प्रवाहित होने वाली धारा आई है, तब उसके केंद्र पर उत्पन्न चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स को हम बी से दर्शाते हैं, तो बी बराबर mu zero N I upon two R, जो कि हमने पहले कर लिया है पहले वाले व्यंजक में। तो केंद्र पर चुंबकीय फ्लक्स हो जाएगा बी बराबर mu zero N I upon two R. ये हमारा फार्मूला होता है चुंबकीय फ्लक्स का। अब हम इसको मान लो इक्वेशन नंबर फर्स्ट नाम देते हैं। यदि हम जानते हैं बद्ध चुंबकीय फ्लक्स की परिभाषा से, तो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, तो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स होता है हमारा, हम किससे दर्शाते हैं उसको, फाई से। फाई और चुंबकीय फ्लक्स है इसलिए हमने बी ले लिया, और बी ए कोस थीटा होता है, तो कोस यहाँ पर कोस जीरो डिग्री बनता है इसका कोण, तो इसलिए इसका मान बन जाएगा वन, तो सीधा हम लिख देते हैं बी ए। अब हमारे पास बी का मान है और ए का मान भी, यानी कि क्षेत्र है ये क्षेत्रफल, तो इसको इक्वेशन यदि कि समीकरण नंबर एक से यदि बी का मान रखते हैं तो हम जानते हैं, हम ये जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल, वृत्त का क्षेत्रफल यानी एरिया, क्षेत्रफल को हम ए से दर्शाते हैं, तो वृत्त का क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर, ये हम जानते हैं। तो समीकरण नंबर एक से तो हम मान रख देते हैं बी का और वृत्त का क्षेत्रफल लिख देते हैं पाई आर. तो यदि बद्ध चुंबकीय फ्लक्स बी है हमारा फाई बी, तो बी का मान हमारा समीकरण नंबर एक से रखेंगे हम म्यू जीरो एन आई और ये हो जाएगा टू are और क्षेत्रफल है हमारा पाई आर स्क्वायर. यहाँ लिख सकते हैं समीकरण एक से बी का मान रखने पर, तो ये हमने बी का मान रख दिया। अब यहाँ पर हम आर से आर को कैंसिल कर देते हैं, यानी ये आर स्क्वायर था तो एक आर यहाँ पर बचेगा, तो बद्ध चुंबकीय फ्लक्स बी बराबर म्यू जीरो एन आई और पाई लिख देंगे और यहाँ पर आर लिख देंगे और अपॉन टू, ये हमारा बचेगा। अब हम जानते हैं स्वप्रेरकत्व गुणांक से, तो स्वप्रेरकत्व गुणांक क्या है हमारा, स्वप्रेरण, स्वप्रेरण हम स्वप्रेरण की परिभाषा से जानते हैं तो उसको हम एल से दर्शाते हैं, एल बराबर N phi B upon I, ये धारा होती है। तो ये हमने लिख लिया। अब यहाँ पर हमारे पास फाई बी का मान है, तो इसमें जो फाई बी का मान उठाकर कहाँ रख देंगे, स्वप्रेरकत्व गुणांक में।
तो एल बराबर एन आई ये बचेगा और स्वप्रेरकत्व गुणांक का हमारा मान कितना है? Mu zero N I pi R upon two. अब यहाँ पर ये वाला आई है, ये वाले आई से ये वाला आई कैंसिल हो जाएगा। जब इसको जमा के हम लिखेंगे तो एल बराबर, या तो हम म्यू ज़ीरो को हम आगे लिख देते हैं और जो फेरों की संख्या है उनको एन स्क्वायर, एन में एन का मल्टीप्लाई हुआ, एन में एन का गुणा हुआ तो ये एन स्क्वायर हो गया, पाई लिख दिया और ये हमने आर लिख दिया, अपॉन टू हो गया। ये हमें व्यंजक हमने प्रूव कर लिया। यदि इस व्यंजक में परिनालिका में म्यू आर आपेक्षिक चुंबकशीलता, यदि इसकी आपेक्षिक चुंबकशीलता म्यू आर हो तो इसमें म्यू आर हो तो इसको मैं थोड़ा सा आपके सामने भाषाई रूप दे देता हूँ इसका। यदि परिनालिका म्यू आर आपेक्षिक चुंबकशीलता और लोह चुंबकीय पदार्थ की क्रोड पर लिपटी हुई हो तो इसको जब हम लिखते हैं तो जैसे फेरों की संख्या एन होती है तो इस प्रकार म्यू ज़ीरो तो पहले से है, इसके साथ हम लिख देंगे विद्युत चुंबकशीलता इसकी म्यू आर और पाई इसका आगे लिख देंगे एन का स्क्वायर और ये आर अपॉन ये क्या हो जाएगा हमारा टू टू। तो हम यह कह सकते हैं अतः यही अभिष्ट चुंबकीय क्षेत्र के लिए यानी कि अभिष्ट स्वप्रेरण गुणांक के लिए व्यंजक है, ये हमारा व्यंजक सिद्ध हो गया। यदि तो हमने इस वीडियो में कुछ तीन प्रश्न कवर किए हैं। यदि प्रश्न में आपको किसी भी प्रकार का डाउट हो तो हमें कमेंट्स कर कर या फिर हमारे व्हाट्सएप नंबर पर इस प्रकार इसी प्रश्न का फोटो खींचकर सेंड कर कर हमें उसमें कमेंट से बता सकते हैं कि किस प्रकार से डाउट है। यदि पुराने वीडियो आपको फिजिक्स के इसी कड़ी में देखने हैं जो कि पूरे अध्याय हमने कवर किए हैं, यहाँ पर अध्याय छः तक एक से लगाकर और यूनिट हमारी चौथी चल रही है इकाई चार। यदि वीडियो में आपको पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दें, बेल आइकन को दबाएं ताकि नई अपडेट मिलती रहे। हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़रूरतमंदों के पास ये पहुंच सके। है, hello, hi, tata, bye bye. धन्यवाद साथियों।